क्या आप फोन पे से स्टेटमेंट निकालना चाहते हैं यानि फोन पे से स्टेटमेंट डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बाताऊंगा फोन पे से स्टेटमेंट कैसे निकाल सकती हो यानि डाउनलोड कैसे कर सकती हो आईए इस वीडियो में जानते हैं सो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं शबसे पहले आपको अपने फोन में फोन पे ऐप को open करना है, इसके बाद अगर आप lock लगा हैं, तो आप unlock कर लेंगे, unlock करने के बाद आप यहाँ देखेगा, नीचे में दिखरा होगा history आपको यहाँ क्लिक करना है, जैसा आप यहाँ क्लिक करते हैं, आपके सामने आपके द स्टेटमेंट तो आप आसान से डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड करने के लिए आपको यहां दिखरा हुगा लेफ्ट में डाउनलोड स्टेटमेंट आपको यहां क्लिक करना है जैसा आप यहां क्लिक करते हैं तो आपके समने आ जाते हैं रेंज और यहां दिखरा हुगा फ पर क्लिक करना है अगर आप चाहते हैं नब्बे दिनों का करना यानि नब्बे दिनों का इस्टेटेमेंट चाहते हैं तो आप यहां क्लिक करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे अधर वाज 360 यानी 1 year का चाहते हैं तो आप यहाँ क्लिक करेंगे otherwise और भी आप चाहते हैं range के हिसाब से करना मन पशंद अपने मंद के हिसाब से suppose January से जून तक तो आप इस पर क्लिक करेंगे नीचे वाले पड़ इसके बाद आपको यहां start from पर क्लिक करने के बद आपको यहां एंटर करना है suppose January मैं एंटर कर दिया इसके बाद apply पर क्लिक करना इसके बाद यहां दिख़रा होगा end date last कब तक चाहते हैं मैं जून तक चाहता हूँ इसके बाद apply पर क्लिक करना है और जैसा आप यहाँ क्लिक करेंगे डाउलोड प्रोसेस हो जाएगा अगर आप चाहते हैं financial year का करना तो आप यहाँ क्लिक करेंगे financial year पर इसके बाद आप यहाँ देखलेंगे जो current चल रहा है वो current financial year चाहिए अगर आप चाहते हैं 20-24 का statement तो आप यहां क्लिक करने के बाद आपको यहां प्रोशीड पर क्लिक करना है, इसके बद आपको यहां कन्फरम करना है, याद रहे जो आपको यहां दिखाया गया है, इसी email id पर आपके पास जाएगा वो statement जो आप अभी download करोगे, तो आप जो भी करना चाहते हैं, आप अपन यहां देखिए गोट इट है आपको यहां क्लिक करने के बाद बैक आना है इसके बद आप अपने फोन में जीमेल उपन करने के बाद अगर आप लोग लगे हैं जीमेल पर तो आप अनलोग करने के बाद आप एक बार रिफ्रेस करेंगी रिफ्रेस करेंगी नहीं आता है तो आपको यहां कुछ दिर वेट करना है, सपोज मैं यहां पर आपके सामने वेट करके दिखाता हूँ, अब आप यहां देखिए, आपको यहां दिख रहा होगा, फोन पे के तरफ से आ चुका है, स्टेटमेंट आप यहां देखिए, आपको यहां क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद जो आप डाउड करना चाहते हैं वो आपके सामने यहां नज़र आ रहा होगा लिख रहा है यह फोन पे ट्रांजोक्शन एस्टेटमेंट और यहां लिख रहा है नाम वगर आओगा और कहाजो आता है कि यह जो आपको दिखुरा है to view the statement यानि के जो आपका phone पे बना हुआ जिस नंबर से मोबार नंबर से उसी मोबाईल नंबर को आपको इसमें डॉलना है आपको यहाँ सब से पाले डाउनलोड करने के लिए इस पर क्लिक करना है इसके बार जैसे डाउनलोड होगा आपके सामने इस तरह आ जाएगा और आप यहाँ password को डालेंगी जैसे कहा हमने आपको पहले ही बता दिया है आपको यहां अपना mobile number को डाल देना है जो आपका phone page का mobile number है चलिए मैं डाल देता हूं तो हमने डाल दिया phone number फन नंबर डालने के बद आपको रखक्त आको के पर कसा हैं जैसे आप यहां ओके पर कलिक करते हैं आपके सामनी आजरा आते हैं लिए आप यहां देखे जो आपने उसका इस्टेटमेंट यहां पर मज़र आ अजर ahead आप यहां देखेगा financial year को हमने select करके download किया है 23-24 का ये statement है जो आप download करोगे आप यहाँ देख लेंगे आपको यहाँ नजर आ रहा होगा अब आपको मैं zoom करके थोड़ा सा दिखा देता हूँ यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है जुम करोगे तो आपको यहाँ उपर ही दिख जाएगा your statement for mobile number है जो आपने phone पे में लगाया होगा registered होगा और यहाँ देखिएगा date वाज रहता है यह statement आपको दिख रहा होगा date इधर रहेगा जसे के 1 April 2013 से दिख रहा होगा start और यहाँ देखिए transaction डिटेल है किसको आपने पैसे भेजे उसका डिटेल रहेगा और यहाँ देखिए का type debit है या credit है देख लेंगे इसके बाद amount देखे सो रुपे हैं इस तरह आप आशानी से phone पे से bank statement यानि कि यह transaction statement को डाउनलोड कर सकते हो बरी आशान से तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही पशंद आया होगा वीडियो पशंद आये तो इसी वीडियो को लाइक कर देना चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में देजे इजाज़त ठैंगे शमाल